हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Vodafone idea के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों, आज के दिन Vodafone idea का शेयर नौ रुपये का जो उसका रेजिस्टेंस था उसको क्लियर कर कर नौ रुपये पाँच पैसे पर ट्रेड कर रहा था, लेकिन फिर दोस्तों मार्केट में हायर लेवल से आती है बिकवाली और उसके चलते दोस्तों शेयर आपको नौ रुपये से नीचे क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। कुछ बड़ी अपडेट्स भी निकल कर आई है Vodafone idea के शेयर में और बारह रुपये तक का टारगेट नियर टर्म में आपको Vodafone idea के शेयर में देखने को मिल सकता है। जानेंगे सब कुछ इस छोटे से वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो एक खबर निकल कर आती है तीन घंटे पहले, VI business launches platform to help MSME scale digitally. MSME sector के लिए Vodafone idea आप कह सकते हैं कि प्लेटफॉर्म लॉन्च करता हुआ देखने को मिलेगा, जिससे MSME इंडेक्स को, MSME जो आप कंपनीज है उनको डिजिटली कामकाज करने में आसानी होती हुई देखने को मिलेगी। और जो आंकड़ा निकल कर आया आप देख सकते हैं, VI business says to help 2.5 lakh M, five lakh MSME in digital journey through ready to next program. Vodafone Idea ने ready to next programme launch किया है, जिसके चलते वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करने वाला है जो MSME BUISNESS है। तो डेफिनेटली ये एक और नए बिजनेस की तरफ Vodafone idea घुसता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। एंड अब अगर आज की बात कर ले तो इंट्राडे में शेयर में लगभग 3.45% का अपटिक आता हुआ देखने को मिला था लोअर लेवल से, लेकिन फिर वही दोस्तों मार्केट में एक फॉल आता है हायर लेवल से, जिसके चलते स्टॉक में आपको 10 पैसे की क्लोजिंग आती हुई देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं आज का हाई है नौ रुपये पाँच पैसे, आज का लो है आठ रुपये पैंसठ पैसे, तो लगभग 40 पैसे का मूवमेंट आज स्टॉक में आता हुआ देखने को मिला है और परसेंटेज वाइज लगभग 5% का मूव स्टॉक ने इंट्राडे में दिया है। तो डेफिनेटली आज का दिन Vodafone idea के लिए काफ़ी अच्छा रह सकता था, बट मार्केट में हायर लेवल से थोड़ा बहुत करेक्शन आता हुआ देखने को मिला, जिसके चलते आप देखें तो Vodafone idea का शेयर गिरावट में क्लोज होता हुआ, मा-, माफ़ करेगा, 10 पैसे ऊपर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। आप देख सकते हैं आज के दिन सेंसेक्स में लगभग इंट्राडे में 700 से 800 पॉइंट्स की तेजी थी, लेकिन क्लोजिंग आती है 433 पॉइंट्स में। तो डेफिनेटली हायर लेवल से सेंसेक्स में गिरावट, निफ्टी में गिरावट, बैंक निफ्टी में गिरावट, ये तीनों सबसे मेजरली कारण थे स्टॉक में आज नौ रुपये के ऊपर क्लोजिंग नहीं आने के। अगर इनमें आज तेजी होती तो डेफिनेटली नौ रुपये के ऊपर शेयर आज होता। एंड अब अगर बात कर ले आज की वॉल्यूम की, तो 99 मिलियंस की वॉल्यूम आई अप्रॉक्सीमेटली 1 करोड़ के आसपास, 10 करोड़ के आसपास की वॉल्यूम स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। 10 पैसे की तेजी दोस्तों इंट्राडे में Vodafone idea का शेयर करता हुआ देखने को मिला है। एंड आप देखिए इंट्राडे की रेंज नौ रुपये पाँच पैसे तक का हाई शेयर लगाता हुआ देखने को मिला है और अपने 52 हफ्तों के हाई से लगभग 57 से 60% नीचे ये शेयर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों जिसको भी ये शेयर बाई करना है, ये काफ़ी सही टाइम है स्टॉक के अंदर एंट्री बनाने का, क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली शेयर आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमा कर दे सकता है।
आज की अगर वॉल्यूम एनालिसिस की बात कर ले दोस्तों तो आप देख सकते हैं कल के दिन 30 परसेंट की डिलीवरी आई है और अमूमन स्टॉक में 20 से 25 परसेंट की डिलीवरी आती है। तो डिलीवरी परसेंटेज स्टॉक में बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। रोजाना तौर पर स्टॉक पे अपडेट्स आते हुए देखने को मिल रहे हैं, खबरों का सिलसिला जारी है। तो डेफिनेटली दोस्तों एक बड़ा मूवमेंट जो है वो Vodafone idea के शेयर में अपन सब एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इंट्राडे में काफ़ी अच्छा कामकाज कर रहा था शेयर, जिस हिसाब से दोस्तों नौ रुपये के ऊपर शेयर निकला था, डेफिनेटली आज के दिन लग रहा था चार पाँच परसेंट का अपमूव देखने को मिलेगा, बट डेफिनेटली मार्केट ने हायर लेवल से गिरावट करी, जिसके चलते स्टॉक में आपको आज नौ रुपए के नीचे क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली। रेजिस्टेंस वाइज अगर बात करें तो आठ रुपये पिचासी पैसे पर शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। एग्जैक्टली अपने पहले रेजिस्टेंस पर शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। और अब कल के दिन मात्र दो रेजिस्टेंस स्टॉक में बनने वाले हैं, आठ रुपये पिचानवे पैसे और नौ रुपये दस पैसे। आज के दिन नौ रुपये पाँच पैसे तक शेयर गया, लेकिन नौ रुपये दस पैसे का लेवल शेयर नहीं छुपाया। अगर नौ रुपये दस पैसे का लेवल छू छू देता शेयर तो डेफिनेटली छः से सात परसेंट तक का अपमूव स्टॉक में आना बहुत ज़्यादा चांसेस थे। तो अब कल के दिन आठ रुपये पचानवे पैसे का लेवल एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है। अगर इसके ऊपर शेयर निकलता है तो डेफिनेटली एक बढ़िया तेजी आपको स्टॉक के अंदर आती हुई देखने को मिल सकती है। कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर बात कर ले तो 28,000 करोड़ की कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है और आज पूरे टेलीकॉम सेक्टर में काफ़ी अच्छी तेजी थी। टी टी एम एल साढ़े पाँच परसेंट ऊपर, Vodafone idea एक परसेंट ऊपर, भारती एयरटेल डेढ़ परसेंट ऊपर, तेजस नेटवर्क उसमें भी तेजी, जी टी एल इंफ्रा उसमें भी आज अपर सर्किट लगा था। तो डेफिनेटली इन सभी शेयरों में आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट था। तो टेलीकॉम एज अ स्पेस अभी फोकस में आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अब अगर चार्ट्स की बात कर ले तो सिक्स मंथ्स में ये शेयर बारह रुपये का लगभग आठ रुपये आता हुआ देखने को मिला है। और अब आई थिंक सो जैसे जैसे ये रेजिस्टेंस क्लियर करेगा अगेन बारह रुपये का लेवल छूता हुआ देखने को मिलेगा। और इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस स्टॉक पर नजर आ रहे हैं वो है नौ रुपये दस पैसे, दस रुपये एंड then direct बारह रुपये। तो ये तीनों लेवल स्टॉक में आपको नियर टर्म में आते हुए देखने को मिलेंगे, जैसे जैसे ये रेजिस्टेंस क्लियर करता हुआ देखने को मिलेगा। अगर दस रुपये का लेवल ये शेयर क्लियर कर देता है शॉर्ट टर्म में तो डेफिनेटली बारह रुपये तक के स्विंग्स आपको स्टॉक में विजिबल हो सकते हैं। इसलिए दोस्तों इस लेवल को आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे ये शेयर दस रुपये का लेवल तोड़े तो डेफिनेटली आप बाइंग बना, बना सकते हैं और वहां से इमीडिएट तौर पर बारह रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। अब अगर कल के लेवल्स की बात कर लूँ तो कल के दिन मुझे लगता है कि दोस्तों स्टॉक में आपको हायर साइड पर एक बड़ा मूवमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा और कल तीन से चार परसेंट का मूव स्टॉक में हायर साइड पर एक्सपेक्टेड है। तो मेरी यही सलाह है कि दस से पंद्रह पैसे शेयर आपको नीचे मिले तो खरीदारी करके चले डिप में शेयर को, और इंट्राडे में नौ रुपये बीस पैसे से नौ रुपये तीस पैसे तक के टारगेट Vodafone idea के शेयर में कल के दिन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों thank you friends watching this video.